हेलो नमस्कार। यदि आप लोग ग्रेजुएशन पास छात्र आए हैं, यदि आप लोग भी मुख्यमंत्री Kanya Uthan स्नातक पास 50000 Scholarship के लिए अपना ऑनलाइन आवेदन करने का इंतजार कर रहे हैं, तो आज की इस वीडियो में हम आपसे इसी के बारे में जानकारी देने वाले हैं कि आप लोग का जो भी ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया है वो किस प्रकार से शुरू की जाएगी और कब तक स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि लगातार आप सभी लोग का कॉमेंट देखने को मिल रहा था कि अभी तक Scholarship का लिंक एक्टिवेट नहीं किया गया है और बहुत सारे लोगों ने बताया भी है कि यहाँ पे Scholarship स्टार्ट हो गया है 50000 Scholarship के लिए। तो इसके रिगार्डिंग हम आप सभी को सही से जानकारी बताएंगे और आप सभी को प्रूफ के साथ दिखाएंगे कि आप लोग का ऑनलाइन आवेदन किस दिन से शुरू होने वाला है। तो सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा यदि आप लोग Scholarship का लाभ लेना चाहते हैं। उससे पहले सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आप लोग इस चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो लाल बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को Scholarship से रिलेटेड हर एक अपडेट सबसे पहले दिए जाते हैं। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि आप लोग का यहाँ पे Scholarship का जो भी अपडेट है वो क्या है और कब से आप लोग का स्टार्ट किया जाएगा ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। तो जैसे आप सभी लोग मेगा सॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट आएगा, यहाँ पे ये ग्रेजुएशन पास Scholarship का जो भी आवेदन करने का पोर्टल है वो खुल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग का एक स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का भी दिया गया है, जिस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन होगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं portal is closed for, closed for registration, यानी कि ये रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया अभी बंद है, इसीलिए आप लोग का ये आप, ऑप्शन देखने को मिल रहा है। लेकिन हम आप सबको बता दें कि आप लोग का कब से शुरू किया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं जो भी पहले ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की गई थी, तो यहाँ पे देख सकते हैं एक चार दो हज़ार इक्कीस से तीस नौ दो हज़ार तेईस तक जितने भी स्टूडेंट का रिजल्ट पब्लिक किया था, किया गया था, उनका यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट किया गया था। तो वहीं आपसे को बता दें कि आप लोग का इसमें ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू की जाएगी, तो मैं आपसे को बता दूं कि इसका ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया जल्द ही आप लोगों को शुरू की जाएगी, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं एक चार दो हज़ार इक्कीस यानी कि आप लोग का चौथा महीने में आप लोग का स्टार्ट कर दी जाती है ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया। यानी कि आप लोग का यहाँ पे आप लोग को बता दें कि अभी जो भी मंथ अप्रैल के मंथ में लगभग स्टार्ट कर दी जाती है, लेकिन अप्रैल में आपसी का जैसे कि आपसे को पता है कि यहाँ पे जो भी यहाँ पे इलेक्शन होने के कारण आप लोग का जो भी अभी इसमें ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया नहीं शुरू की जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं एक जून तक इसका जो भी प्रक्रिया है वो चलने वाली है। तो यहाँ पे संभावना है कि इसमें आप लोग का जब तक कि आप लोग का जो भी इलेक्शन समाप्त नहीं हो जाता है तब तक इसकी प्रक्रिया शुरू नहीं की जाएगी। तो आप लोग को बता दें कि जून तक में आप लोग का यहाँ पे अप्रैल मई तक में आप लोग का जो भी फर्स्ट मई तक में आप लोग का अपडेट मिल जाएगा कि आप लोग का ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। तो आप लोग का इसके रिगार्डिंग हालांकि कोई अपडेट नहीं आया है, लेकिन आप लोग को लगभग एक मंथ के अंदर आप लोग का ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया वो शुरू की जा सकती है। यहाँ पे देख सकते हैं, मैं बता दूं कि जिन स्टूडेंटों का अभी तक बैंक अकाउंट में आधार सीडेड नहीं है वो अपना जल्द से जल्द अपना सीडेड करा ले, नहीं तो आप लोग को खाते में पैसा नहीं दिया जाएगा। वहीं यदि आप लोग के पास यदि कोई भी डॉक्यूमेंट मिसमैच है तो आप सब लोग जल्द से जल्द अपना डॉक्यूमेंट जमा कर लें।
अन्यथा आप लोग का किसी प्रकार का डॉक्यूमेंट मिसमैच होगा तो उसमें भी आप लोग का फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाता है। फिलहाल आगे की अपडेट के लिए आप सब लोग हमसे जुड़ कर रहें। जो भी अपडेट आता है तो मैं आप सबको सबसे पहले अपडेट करता रहूँगा, जिससे कि आप लोग को समय पर अपडेट मिल पाए और आप सभी लोग समय पर ऑनलाइन आवेदन कर पाए। इसके रिगार्डिंग यदि आप लोगों का कोई भी अपडेट आती है तो मैं आप सबको सबसे पहले अपडेट करूंगा। और यदि आप लोग का इसके रिगार्डिंग कोई भी अब यहाँ पे जो भी प्रक्रिया जानना चाहते हैं तो आप सभी लोग नीचे कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आप सबको रिप्लाई देने का पूरी पूरी कोशिश करूँगा। फिलहाल के लिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के।